प्रदेश में चुनावी रंगत जम चुकी है और अभी हमारे साथ बाड़मेर भाजपा के प्रत्याशी दीपक कड़वासरा है। इनसे जानते हैं कि कैसी चुनावी तैयारियाँ चल रही हैं और इस वक्त इनके सामने सबसे बड़ी चुनौती क्या है। सबसे पहले दीपक जी आपका स्वागत है और पहला मेरा सवाल, कैसी तैयारियाँ चल रही है चुनावों को लेकर?
धन्यवाद ASHOK जी SHERA भाई साहब, आपको और आपके जो सभी दर्शक हैं, मिलियन फैंस हैं, उन सभी को मैं बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ। और तैयारियाँ जो है वो बहुत ही जोर शोर से जम चुकी है, चुनावी आगाज हो चुका है और हम निश्चित रूप से बाड़मेर मुख्यालय पर इस बार भारतीय जनता पार्टी का जो ध्वज है वो फहराने वाले हैं और राजस्थान में प्रचंड बहुमत के साथ में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने जा रहे हैं।
क्या आप ये भी बात कह रहे हैं कि बाड़मेर के लोगों को एक ऐसा नेता मिल रहा है जिन्होंने कितनी सारी पढ़ाई कर रखी है, कितनी डिग्री और कई सारे जो हैं ऑफर जॉब के मिल चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद जनता की सेवा करने आए?
देखिए, मेरा जो शैक्षणिक जो मेरी योग्यता है, मैं आईआईटी दिल्ली से कंप्यूटर साइंस में बीटेक हूँ और आईआईएम बेंगलोर से मैंने एमबीए किया है। तो टेक्निकल और मैनेजमेंट फील्ड, उन दोनों के अंदर मैंने पढ़ाई की है। तो निश्चित रूप से उन दोनों जो मेरी एजुकेशनल जो योग्यताएँ हैं उसका यहाँ पर उपयोग कैसे हो और मैं आम जन के लिए उनकी समस्याओं का निवारण कैसे करूँ और एक बेहतर बाड़मेर का निर्माण कैसे करूँ, यह लक्ष्य लेके चल रहा हूँ और यही विचार लेकर, यही विजन लेकर भी मैं आम जन के बीच में उपस्थित हो रहा हूँ और आम जन का मेरे प्रति विश्वास है वो भी दिनों दिन बढ़ता जा रहा है और हम निश्चित रूप से जो हम लक्ष्य लेकर चले हैं उसकी प्राप्ति करेंगे।
अच्छा, मानते हैं दीपक कड़वासरा की जिस दिन टिकट फाइनल और आज का दिन ग्राफ बढ़ता जा रहा है?
जी बिल्कुल, जब टिकट फाइनल हुई तो मैंने जैसे कहा, एक सामान्य कार्यकर्ता के रूप में आम जन के बीच में मैं जा रहा था, उनके दुख दर्द सुन रहा था और उसके बाद में जब नाम इस तरह से चर्चाओं में और अधिक आया तो लोगों ने जानना शुरू किया, जो नहीं जानते थे उन्होंने जानना शुरू किया, तो उन्हें मेरी शैक्षणिक योग्यता के बारे में, पारिवारिक जो मेरा बैकग्राउंड है उसके बारे में, मेरा जो अन्य विचारधारा के संगठनों से जुड़ाव है, मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का स्वयंसेवक भी हूँ, इस तरह की जो उन्हें विभिन्न जानकारियाँ मिली, जो मेरे मन के भाव, इस बारे में उन्होंने पता किया मेरे व्यवहार के बारे में और जो भी अन्य बातें, तो उनका एक विश्वास मेरे साथ में जुड़ा और यही विश्वास दिनों दिन मुझे मजबूती प्रदान कर रहा है।
तगाराम जी के पोते हैं, इसका फायदा कहीं ना कहीं मिलता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए, मैं परम श्रद्धेय हल शास्त्री मेरे दादा स्वर्गीय श्री तगाराम जी चौधरी, उनकी मेरे जीवन में जो उनके जो सिद्धांत थे, उन्होंने पूर्ण ईमानदारी और पूरी निष्ठा के साथ में अल्प आयु से ही वो जनता की सेवा के अंदर जुट गए थे और उन्होंने मैंने उनको कई बार देखा, जब जनसेवा का कोई कार्य पूर्ण होता था तो उनकी आंखों में खुशी होती थी और कभी कोई उन्हें समस्या, जनता का दर्द होता था तो उन्हें वो दर्द अपना दर्द लगता था। तो इस तरह का भाव जो मैंने उन्हें देखा, तो फायदे की बात नहीं है, जो उनसे मैंने जो सेवा का भाव जो मैंने उनसे प्राप्त किया है, हम उस सेवा के भाव से लोगों के बीच में जा रहे हैं।
हम्म, क्या मानते हैं चुनौती दीपक कड़वासरा अपने खुद के सामने?
चुनौती, देखिए, चुनौती तो जब बहुत अच्छी होती है, जब बड़ी होती है तो चुनौती को पार करने का आनंद उतना ही अच्छा होता है। और वर्तमान समय में चुनौती तो ये हो गई है कि आम जन जो है, आम जन की समस्याओं का निवारण कैसे हो, क्योंकि पंद्रह साल हो गए हैं, तो जो खूंटा है, जो एक भ्रष्टाचार का, भय का, डर का और कुशासन का, जंगल राज का जो एक जो खूंटा जो गड़ा हुआ है पंद्रह सालों से, उस खूंटे को इस बार उखाड़ फेंकना है और यह संकल्प लेकर चले हैं।
हम्म।
तो चुनौतियां कितनी भी आए, उन चुनौतियों को पार करके और हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे, ये पूरा विश्वास है और यह विश्वास जनता हमें दिला रही है।
जनता से काफी समय से लगातार आप जा रहे हैं, लोगों से मिल भी रहे हैं, क्या लोगों का रिएक्शन नजर आया?
लोगों का रिएक्शन एक ही है कि हमें जो ये पंद्रह सालों का जो ये सूखा है, उस सूखे को ख़त्म करना है और यहाँ पर हरियाली और एक सूखा लाना है। ये जनता के मन में भी जनता ने ठान लिया है और जनता ने कहा है कि हमें हमारे बीच में रहने वाला, हमारी दुख दर्द, हमारी जो समस्याएं उनको सुनने वाला और उनका निरा निराकरण करने वाला व्यक्ति चाहिए, ना कि जो अपनी खुद की सोच रखता है, भय का वातावरण बनाता है और जिसको जनता से कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ यही है कि ये इनके इन प्रकार इन सत्ता में कैसे मैं बना रहूं, उनको यहाँ से विदा करना है।
बिल्कुल, ये दीपक कड़वासरा जिनका साफ तौर पर कहना है कि जनता मन बना चुकी है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि 25 नवंबर को जनता किस तरफ अपना मन बनाती है। शुक्रिया।